हलो बच्चों कैसे हैं आप सभी आशा करती हूँ आप सभी ठीक से होंगे बच्चों आज हम पढ़ेंगे स्वर छोटे एक की मात्रा वाले शब तो चलो बच्चों शुरू करते हैं बच्चों जो चित्र आप देख रहे हैं वह है छोटे एक की मात्रा का चिन्ह या सिंबल ठीक है बच्चों बच्चों अब मैं आपको बताऊंगे छोटे एक की मात्रा की ध्वनी कैसी होती है ए ए ठीक है बच्चों बच्चों आप सभी इसका उचारण कीजिए ए शाबाश बच्चों बच्चों ए की मात्रा हमेशा किसी भी अक्षर के उपर लगाई जाती है ठीक है बच्चों ना आगे ना पीछे और जब हम लगाते हैं इस मात्रा को किसी भी अक्षर में तो इंग्लिश का लेटर ए साउंड आता है ठीक है बच्चों कैसे बोलते हैं ए ठीक है बच्चों तो चलो बच्चों अब हम ए की मात्रा वाले शब्दों की प्रैक्टिस अच्छे से करते हैं तो चलो बच्चो शिरू करते हैं बच्चो पहला जो यहां अक्षर मैंने लिया है वो है र र पे ए की मात्रा तो बन जाएगा रे क्या बन जाएगा बच्चो रे अब अगला अक्षर मैंने यहां पर लिया है ल तो एक साथ पढ़ेंगे बच्चो रेल आप भी पढ़िये बच्चो शाबाश वेरी गुट अब अगला अक्षिर मैंने यहाँ पर लिया है क क पे ए की मात्रा तो बन जाता है के अब अगला अक्षिर यहाँ पर मैंने लिया है ल लोके साथ मैंने लगाई है आ की मात्रा तो बन जाता है ला तो इसे एक साथ पढ़ेंगे बच्चो केला आप भी पढ़िये बच्चो शाबाश अब अगला अक्षिर मैंने यहाँ पर लिया है श श पे ए की मात्रा लगाएंगे तो बन जाता है श शे, क्या बन जाता है बच्चो, शे, अब अगला अक्षेर मैंने यहां पर लिया है र, एक साथ पढ़ेंगे बच्चोंसे, शेर, आप भी पढ़िये बच्चो, वेरी कर, बहुत अच्छे बच्चो तो चलो बच्चो आके चलते हैं अगला अक्षिर मैंने यहाँ पर लिया है तो के साथ मैंने लगाई है आ की मात्रा तो बन जाता है ता अगला अक्षिर मैंने यहाँ पर लिया है र र पे एक ही मात्रा लगाएंगे तो बन जाता है रे तो इसे एक साथ पढ़ेंग बच्चो तारे आप ही पढ़िये बच्चो तारे शाबाश बच्चो अब अगला अक्षर मैंने यहां पे लिया है ज़ ज़ के बाद अगला अक्षर मैंने यहां पे लिया है ल ल पे एक ही मात्रा लगाएंगे तो बन जाता है ले अब अगला अक्षर मैंने यहां पे लिया ह ब पहे मैंने लगाई है बड़े ए की मात्रा तो बन जाता है बी अब इससे एक साथ पढ़ेंगे बच्छो जले बी आप ही पढ़िये बच्छो शाबाश बच्छो अब अगला अक्षिर मैंने यहाँ पे लिया है क क क के बाद अगला अक्षिर मैंने यहाँ पे लिया है र र पे ए की मात्रा लगाएंगे तो बन जाता है रे अब अगला अक्षिर मैंने यहाँ पे लिया है ल ल पे मैंने लगाई है आ की मात्रा तो बन जाता है ला तो इसे एक साथ पढ़ेंगे बच्चो करेला आप भी पढ़िये बच्चो शाबाज बच्चो अब अगला अक्षर मैंने यहाँ पे लिया है ख ख पे मैंने लगाई है एक ही मात्रा तो बन जाता है खे अब अगला अक्षर मैंने यहाँ पे लिया है त तो एक साथ पढ़ेंगे बच्चो खेत आप भी पढ़िये बच्चो शाबाश बच्चो बहुत अच्छे बच्चो अब अगला आक्षर मैंने यहाँ पे लिया है ख ख पे लगाई है मैंने एक ही महत्रा तो बन जाता है खे अब अगला आक्षर यहां पे मैंने लिया है ल, तो इसे एक साथ पढ़ेंगे बच्चो, खे, आप ही पढ़िये बच्चो, शाबाश बच्चो, बहुत अच्छे बच्चो, अब अगला अक्षर मैंने यहां पे लिया है म, म पे मैंने लगाई है, एक ही मात्रा तो बन जाता है म, अब अगला अक् लगाई है आ की मात्रा तो बन जाता है ला तो इसे एक साथ पढ़ेंगे बच्चो मेला आप भी पढ़िये बच्चो शाबाश बच्चो अब अगला अक्षिर मैंने यहाँ पे लिया है ब ब पे मैंने लगाई है एक ही मात्रा तो बै अगला आकशर यहां पे मैंने लिया है ट के साथ मैंने लगाई है बड़े ए की मातर तो बन जाता है टी तो इसे एक साथ बढ़ेंगे बच्चो बे टी आप भी बढ़िये बच्चो शाबाश तो बच्चो ये थे हमारे A की मात्रा वाले को